राजनाद गाओं के सहरी इलाकों में आम जनता को सस्ती दर पर सुद्ध पानी मुहया हो सके, इसके लिए नगर निगम ने चुनिंदा जगहों में वाटर एटियम लगाया है लेकिन क्या मतलब का मेंटरेंस के भाव में वाटर एटियम इतने खराब हो गए है कि सिक्का जगहों में water ATM लगाया गया है वही maintenance के अभाओं में water ATM खराब हो रहे हैं इसके अलावा बिजली connection नहीं होने से ATM मसीन बंध पड़ी हुई है लेकिन water ATM मसीन से पानी नहीं निकलने से लोग काफी परेसान है पानी की तलास में तो आते हैं लेकिन जब पता चलता है कि साल भर से ATM मसीन बंध है तो लोगों के हाथ निराशा ही लगती है एक तरफ भारत सासन लोगों की सुविधा के लिए अनेक योजनाय संचालित कर रहे हैं लेकिन प्रसासनिक उदासिंता के चलते कई योजनाय धरातल में ही दम तोड़ रही है सब अपने यहां जो निगम छेत्र में वाटर एटियम बने हैं कुछ एटियम बंध है कितने एटियम बने हैं और बंध है तो क्या वज़ा मांगते हैं इसके तरह हमारे यहां पहले दौर पे दो वाटर एटियम बने थे बाद में चार और वाटर एटियम बने हैं कुल मेल जो बंद है उनको निश्चित तोर पे जल्द ही मेंटेनेंस करा लिया जाएगा और मैं यह बताना चाहूंगा कि वर्तमान में जिसमें हमने चिल्ड वाटर फेसिलिटी जब से इस वाटर रेटीम पे दिया है तब से इसकी पंचिंग के वाटर पे 10 से 15 पंचिंग होती थी यह कम से कम 1500 से 200 पंचिंग जा रही है जो निश्चित तोर पे लोगों को जस्ता सुलब सुद्ध बेजल उकलब तकरा रहा है जिसका लोग फाइदा भी उठा रहे हैं बंद राजनान गाउंसे सुर्यकांतियादों की रिपोर्ट ACN24